नमस्कार आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार संध्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार में पेट्रोलियम क्षेत्र से जुड़ी तीन प्रमुख परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की। कहा, गैस आधारित उद्योग और पेट्रो कनेक्टिविटी से पूर्वी भारत में और विकास होगा। संसद का मानसून सत्र कल से शुरू होगा। कोविड 19 महामारी को देखते हुए सत्र दो पालियों में आयोजित किया जाएगा। देश में कोविड 19 संक्रमण से स्वस्थ होने वालों की दर सतहत्तर दशमलव आठ आठ प्रतिशत हुई। देश भर में नीट की परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न हुई। पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह का निधन, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने शोक व्यक्त किया। और अमरीकी ओपन टेनिस टूर्नामेंट के खिताबी मुकाबले में आज रात जर्मनी के अलेक्जेंडर ज्वेरेव का मुकाबला ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थिएम से होगा। समाचार संध्या में अपने सहयोगी वीरेंद्र कौशिक के साथ मैं आनंद श्रीवास्तव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज बिहार में पेट्रोलियम क्षेत्र से जुड़ी तीन प्रमुख परियोजनाएं वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए राष्ट्र को समर्पित की। ये परियोजनाएं हैं पारादीप हल्दिया दुर्गापुर पाइपलाइन विस्तार वाला दुर्गापुर बांका खंड और पूर्वी चंपारण तथा बांका में रसोई गैस सिलेंडर भरने वाले दो संयंत्र। पूर्वी चंपारण और बांका के एलपीजी बॉटलिंग संयंत्रों की संयुक्त क्षमता प्रतिदिन अस्सी हजार सिलेंडर भरने की है। बांका संयंत्र से बिहार के भागलपुर, बांका, अररिया, जमुई, किशनगंज तथा कटिहार और झारखंड के गोंडा, देवघर, दुमका, साहिबगंज तथा पाकुड़ जिलों की जरूरतें पूरी की जा सकेंगी। पूर्वी चंपारण संयंत्र बिहार के पश्चिमी तथा पूर्वी चंपारण, सिवान, गोपालगंज तथा सीतामढ़ी और उत्तर प्रदेश के कुशीनगर के पांच लाख से अधिक उपभोक्ताओं की आवश्यकताएं पूरी करेगा। इस अवसर पर अपने भाषण में प्रधानमंत्री ने कहा कि गैस आधारित उद्योग और पेट्रोलियम पदार्थों की आसान उपलब्धता से पूर्वी भारत और बिहार के विकास को बढ़ावा मिलेगा।
नए भारत, नए बिहार की इसी पहचान, इसी कार्य संस्कृति को हमें और मजबूत करना है। मुझे विश्वास है कि ऐसे ही निरंतर काम करके हम बिहार और पूर्वी भारत के विकास पथ पर ले जा सकते हैं। हमारे शास्त्रों में कहा गया है, सामर्थ्यम मूलम स्वातंत्र्यम, श्रम मूलम वैभवम, यानी सामर्थ्य स्वतंत्रता का स्रोत है और श्रम शक्ति किसी भी राष्ट्र की प्रगति का आधार होती है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि 900 करोड़ रुपए की इन परियोजनाओं से अधिक रोजगार के अवसर भी उपलब्ध होंगे। श्री मोदी ने कहा कि गैस उपलब्ध हो जाने से इस इलाके में नए उद्योग धंधे खुलेंगे। उन्होंने कहा कि बांका और पूर्वी चंपारण के रसोई गैस भरने वाले संयंत्रों में हर साल एक करोड़ पच्चीस लाख गैस सिलेंडर भरे जा सकेंगे।
प्रधानमंत्री ने कहा कि बिहार पैकेज के तहत पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस की दस परियोजनाओं में से सात पूरी की जा चुकी हैं।
बिहार के लिए जो प्रधानमंत्री पैकेज दिया गया था उसमें पेट्रोलियम और गैस से जुड़े 10 बड़े प्रोजेक्ट थे। इन प्रोजेक्ट्स पर करीब करीब इक्कीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाने थे। आज ये सातवां प्रोजेक्ट है जिसमें काम पूरा हो चुका है, जिसे बिहार के लोगों को समर्पित किया जा चुका है। इससे पहले पटना एलपीजी प्लांट के विस्तार और स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ाने का काम हो, पूर्णिया के एलपीजी प्लांट का विस्तार हो, मुजफ्फरपुर में नया एलपीजी प्लांट हो, ये सारे प्रोजेक्ट पहले ही पूरे किए जा चुके हैं।
श्री मोदी ने कहा कि प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा योजना के अंतर्गत सात राज्यों को तीन हजार किलोमीटर लंबी गैस पाइपलाइनों से जोड़ा जाएगा।
प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा योजना के तहत पूर्वी भारत को पूर्वी समुद्री तट के पारादीप और पश्चिमी समुद्री तट से के कांडला से जोड़ने का भागीरथ प्रयास शुरू हुआ। करीब तीन हजार किलोमीटर लंबी पाइपलाइन से सात राज्यों को जोड़ा जा रहा है, जिसमें बिहार का भी प्रमुख स्थान है। पारादीप हल्दिया से आने वाली लाइन अभी बांका तक पूरी हो चुकी है। इसको आगे पटना मुजफ्फरपुर तक विस्तार दिया जा रहा है।
श्री मोदी ने कहा कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत आठ करोड़ लोगों को रसोई गैस कनेक्शन दिए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में लोगों को मुफ्त दिए गए गैस सिलेंडर गरीबों के लिए एक वरदान साबित हुए हैं।
उज्ज्वला योजना की वजह से आज देश के आठ करोड़ गरीब परिवारों के पास भी गैस कनेक्शन मौजूद है। इस योजना से गरीब के जीवन में क्या परिवर्तन आया है, ये कोरोना के दौरान हम सभी ने फिर एक बार महसूस किया है। आप कल्पना कीजिए, जब घर में रहना जरूरी था, तब अगर इन आठ करोड़ परिवारों के साथियों को, हमारी बहनों को लकड़ी या दूसरा ईंधन जुटाने के लिए घर से बाहर निकलना पड़ता तो क्या स्थिति होती। कोरोना के इस दौर में उज्ज्वला योजना की लाभार्थी बहनों को करोड़ों सिलेंडर मुफ्त में दिए गए हैं।
एक सौ तिरानवे किलोमीटर लंबा दुर्गापुर बांका पाइपलाइन खंड परादीप हल्दिया दुर्गापुर पाइपलाइन संवर्धन परियोजना का भाग है। प्रधानमंत्री ने पिछले वर्ष फरवरी में इसकी आधारशिला रखी थी। बांका संयंत्र पर 131 करोड़ 75 लाख रुपए की लागत आई है, जबकि पूर्वी चंपारण संयंत्र पर 136 करोड़ 40 लाख रुपए खर्च हुए हैं। इन दोनों संयंत्रों की स्थापना प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत की गई है। इन दोनों संयंत्रों से आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों के लगभग एक हजार लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिला है।
श्री मोदी ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सराहना करते हुए कहा कि वे बिहार को प्रगति के मार्ग पर आगे बढ़ाने के लिए अच्छा कार्य कर रहे हैं।
पिछले पंद्रह सालों में बिहार ने ये दिखाया भी है कि अगर सही सरकार हो, सही फैसले लिए जाए, स्पष्ट नीति हो तो विकास होता है और हर एक तक पहुंचता भी है। हम बिहार के हर एक सेक्टर के विकास को आगे बढ़ा रहे हैं, हर एक सेक्टर की समस्याओं के समाधान का प्रयास कर रहे हैं ताकि बिहार विकास की नई उड़ान भरे, उतनी ऊंची उड़ान भरे जितना ऊंचा बिहार का सामर्थ्य है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि श्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार में तेजी से उच्च शिक्षा संस्थानों की स्थापना हुई है। श्री मोदी ने कहा कि श्री नीतीश कुमार ने उनके नए भारत और नए बिहार के निर्माण के उद्देश्य की दिशा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इस अवसर पर श्री नीतीश कुमार ने कहा कि कोरोना काल के दौरान प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से ग्रामीण महिलाओं को बड़ी मदद मिली है। उन्होंने महिलाओं के उत्थान के लिए कार्य करने के लिए प्रधानमंत्री का आभार व्यक्त किया। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने भी लोगों को संबोधित किया। बिहार में बांका और पूर्वी चंपारण जिलों में एलपीजी बॉटलिंग प्लांट शुरू होने पर लोगों ने प्रसन्नता व्यक्त की है। मोतिहारी के हरसिद्धि के निवासी सुनील मणि तिवारी ने कहा कि अब इस क्षेत्र के लोग रसोई गैस सिलेंडरों को प्राप्त करने में कोई समस्या नहीं महसूस करेंगे।
तो सबसे बड़ा फायदा इस जिला का ही नहीं, पांच छह जिला का इसमें फायदा हो रहा है। पहले गैस के लिए लोग रात रात भर लाइन लगाते थे, तब भी गैस नहीं मिलता था। दूसरी बात है कि प्लांट खुलने से बहुतों को रोजगार भी मिला है। मान लीजिए चालीस हजार प्रतिदिन सिलेंडर इसमें बोटलिंग हो रहा है, तो उसमें कार्यक्रम कर रहे हैं, निकल रहा है। लगभग यहाँ दो ढाई सौ तीन सौ लोगों को लोकल लोगों का रोजगार मिला है।
नागर विमानन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा है कि दरभंगा से दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु की दैनिक उड़ानों के लिए इस महीने के अंत तक बुकिंग शुरू हो जाएगी। बिहार में दरभंगा हवाई अड्डे पर चल रहे काम की समीक्षा के बाद श्री पुरी ने बताया कि उड़ानों का संचालन छठ पर्व से पहले नवंबर के प्रथम सप्ताह से शुरू होगा। उन्होंने बताया कि दरभंगा हवाई अड्डा उत्तर बिहार के 22 जिलों के लिए वरदान है। उन्होंने दरभंगा हवाई अड्डे में निर्माण तथा अन्य कार्यों की प्रगति पर संतोष व्यक्त करते हुए कहा कि काम लगभग पूरा हो चुका है। संसद का मानसून सत्र कल से शुरू हो रहा है। कोविड महामारी के मद्देनजर यह सत्र दो पालियों में सुबह नौ बजे से एक बजे तक और शाम को तीन बजे से सात बजे तक चलेगा। पहला दिन छोड़कर राज्यसभा की बैठक सुबह और लोकसभा की शाम को होगी। ये सत्र एक अक्टूबर को समाप्त होगा। एक रिपोर्ट।
लिए जाएंगे और अध्यादेशों के स्थान पर ग्यारह विधेयक पेश होंगे। इनमें किसान उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सुविधा विधेयक, भारतीय औषधि केंद्रीय परिषद संशोधन विधेयक, आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक, बैंकिंग नियमन संशोधन विधेयक, महामारी रोग संशोधन विधेयक और मंत्री वेतन और भत्ते संशोधन विधेयक शामिल हैं। सत्र में नए विधेयक भी पेश और पारित किए जाने की संभावना है। इनमें कारखाना नियमन संशोधन विधेयक, पेंशन कोष नियामक और विकास प्राधिकरण संशोधन विधेयक, राष्ट्रीय स्वास्थ्य देखभाल और संबंधित व्यवसाय विधेयक, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली क्षेत्र सरकार संशोधन विधेयक, विदेशी योगदान नियमन संशोधन विधेयक, बाल न्याय, बाल देखभाल और संरक्षण संशोधन विधेयक और जम्मू कश्मीर राजकीय भाषा विधेयक शामिल हैं। कोविड महामारी के बीच संसद का ये पहला सत्र होगा। कोविड नाइन्टीन से संबंधित सभी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए इस सत्र का आयोजन किया जा रहा है। सत्र में दोनों सदनों के सदस्य दूर दूर बैठेंगे। दीर्घा में परस्पर सुरक्षित दूरी के मानक का पालन किया जाएगा। सांसदों की उपस्थिति मोबाइल ऐप के जरिए दर्ज होगी। इस सत्र में प्रश्नकाल नहीं होगा और निजी विधेयक पेश नहीं किए जाएंगे। शून्यकाल होगा और अतारांकित प्रश्न पटल पर रखे जाएंगे। समाचार कक्ष से मैं मनीषा खन्ना।
संसद सत्र की पूर्व संध्या पर आज आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग संसद के समक्ष मुद्दे और अंग्रेजी में इश्यूज बिफोर पार्लियामेंट पर परिचर्चा प्रसारित करेगा। संसद के समक्ष मुद्दे कार्यक्रम इंद्रप्रस्थ और एफएम गोल्ड चैनलों पर रात साढ़े नौ बजे से दस बजे तक सुना जा सकता है। इश्यूज बिफोर पार्लियामेंट का प्रसारण इसी समय राजधानी और एफएम रेनबो पर होगा। ये समाचार हमारी website news on AIR dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on AIR पर भी उपलब्ध हैं।
सामान पैक कर दिया है, अपना ख्याल रखिएगा।
और आप यहाँ परिवार का माँ को अस्पताल लेके जाना है।
और पैसे?
अरे मैं ही तो जा रहा हूँ शहर। माँ का आयुष्मान भारत कार्ड तो यहीं छोड़े जा रहा हूँ ना।
तो इससे यहाँ भी मुफ्त इलाज मिलेगा?
<laughs> यही तो खूबी है इस योजना की। मन की बात में प्रधानमंत्री जी ने भी तो बताया था। लो तुम भी सुन लो।
आयुष्मान भारत योजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेषता पोर्टेबिलिटी की सुविधा भी है। पोर्टेबिलिटी ने देश को एकता के रंग में रंगने में भी मदद की है। यानी बिहार का कोई गरीब अगर चाहे तो उसे कर्नाटका में भी वही सुविधा मिलेगी जो उसे अपने राज्य में मिलती है।
भारत सरकार की आयुष्मान भारत पीएम जय योजना दे रही है देश के 50 करोड़ से अधिक लोगों को प्रति वर्ष रुपए पाँच लाख तक का मुफ्त इलाज। योजना के तहत लाभार्थियों के लिए कोविड 19 की जांच और इलाज मुफ्त है। एक चार पाँच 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 पर कॉल कर योजना में अपना नाम जानिए और ई कार्ड बनवाने के लिए नजदीकी सीएससी केंद्र या सूचीबद्ध सरकारी या प्राइवेट अस्पताल जाएं। आयुष्मान भारत की छांव शहर हो या गांव।
एक सुनहरा भारत, नया भारत, तरक्की की राह पर लगातार आगे बढ़ता भारत, चाहे जल हो, आकाश या बर्फीली चोटियां, अपनी सीमाओं की दिन रात डटकर चौकसी करता भारत गांव गांव बिजली पानी पहुंचाता, स्कूल, अस्पताल, सड़कों का निर्माण करता भारत, सफलता की ऊंचाइयां चूमता, तकनीक के नए नए कीर्तिमान स्थापित करता भारत, विश्व स्तरीय इंजीनियर्स, डॉक्टर्स और उद्यमियों की फसल उगाता भारत. इस उज्जवल आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ते भारत की तरक्की को पोषित करते हैं आप अपने एडवांस टैक्स द्वारा।
अपने एडवांस टैक्स की दूसरी किश्त 15 सितंबर तक जमा करें। देश की प्रगति की राह को मजबूत करें। प्रत्येक आयकर दाता एक राष्ट्र निर्माता।
समाचार संध्या में आपका फिर स्वागत है। देश में कल कोविड के चौरानवे हजार तीन सौ से अधिक नए मरीजों के सामने आने के साथ ही कुल मरीजों की संख्या साढ़े सैंतालीस लाख को पार कर गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार अब तक सैंतीस लाख दो हजार पांच सौ से ज्यादा मरीज कोरोना संक्रमण से स्वस्थ हो चुके हैं। देश में कोरोना से ठीक होने की दर सतहत्तर दशमलव आठ आठ प्रतिशत है। कोविड मृत्यु दर कम होकर एक दशमलव छह पांच प्रतिशत हो गई है। देश में कुल संक्रमित लोगों की संख्या सैंतालीस लाख चौवन हजार तीन सौ छप्पन हो गई है। इस समय नौ लाख तिहत्तर हजार एक सौ पचहत्तर कोरोना मरीजों का इलाज चल रहा है। कोरोना से अब तक अठहत्तर हजार पांच सौ छियासी लोगों की मौत हुई है। देश में कल तक पांच करोड़ बासठ लाख साठ हजार नौ सौ अट्ठाईस कोविड जांच की जा चुकी है। कल दस लाख इकहत्तर हजार सात सौ जांच की गई।
देश में कोरोना से स्वस्थ होने वालों की संख्या प्रतिदिन सत्तर हजार से ज्यादा है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि कोरोना की शुरू में ही पहचान के लिए जांच की संख्या बढ़ाने, संक्रमित लोगों पर नजर रखने और मानक उपचार के कारण स्वस्थ होने वालों की संख्या बढ़ी है। पिछले 24 घंटों के दौरान देश में लगभग अठहत्तर हजार चार सौ रोगी संक्रमण मुक्त हुए हैं। कोरोना से ठीक हुए अट्ठावन प्रतिशत नए मामले महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश के हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि राज्य सरकार कोविड 19 से उत्पन्न स्थिति में आम लोगों तक चिकित्सा सुविधाएं पहुंचाने के लिए प्रतिबद्ध है। आज लखनऊ में कोविड 19 से संबंधित उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक के दौरान उन्होंने कहा कि लोगों तक बेहतर इलाज उपलब्ध कराने के लिए सरकार सभी उपाय कर रही है। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
प्रदेश में अब तक पिचहत्तर लाख कोरोना जांच पूरी होने पर संतोष व्यक्त करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि कोरोना के बारे में लोगों को जागरूक करने का अभियान जारी रहना चाहिए। इस बीच छह हजार दो सौ उनतालीस कोरोना के नए मामले सामने आने के बाद कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या अड़सठ हजार एक सौ बाईस हो गई। अस्सी लोगों की पिछले चौबीस घंटों के दौरान मौत के साथ ही राज्य में कोरोना से अब तक मरने वालों की संख्या चार हजार चार सौ उनतीस हो गई है। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार अब तक दो लाख उनतालीस हजार चार सौ पिचासी लोग कोरोना से ठीक हुए हैं। राजधानी लखनऊ अभी भी सबसे ज्यादा प्रभावित है, जहां पिछले 24 घंटों में कोरोना के आठ सौ सैंतालीस नए मामले सामने आए और यहां कुल संक्रमित मामलों की संख्या उनतीस हजार एक सौ सत्रह हो गई। एम एस यादव, आकाशवाणी समाचार, लखनऊ।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि उनकी सरकार ने कोविड महामारी से निपटने के लिए प्रभावी कदम उठाए हैं। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए राज्य के लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि राज्य में एक महीने का अभियान मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी चलाया जाएगा। ये अभियान इस महीने की पंद्रह तारीख से शुरू होगा। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
राज्य सरकार के मिशन बिगिन अगेन अभियान पर बोलते हुए महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने आज कहा कि उनके प्रशासन ने कोरोना महामारी, चक्रवात और बाढ़ जैसी स्थिति से प्रभावी रूप से सामना किया है। ठाकरे ने कहा कि कोरोना महामारी से राहत का कोई संकेत नहीं दिख रहा और ग्रामीण महाराष्ट्र में भी यह वायरस फैल रहा है। हालांकि उन्होंने कहा कि इस महामारी से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या भी अधिक है। उन्होंने कहा कि तथ्य और आंकड़े बताते हैं कि यदि जल्दी पता चल जाए तो सभी मरीज तेजी से ठीक हो सकते हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि सभी को 15 सितंबर से शुरू होने वाले मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान को सफल बनाने की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। स्वीटी जैन, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
गुजरात में अनलॉक फोर के बाद दी गई छूट के कारण आर्थिक गतिविधियां धीरे धीरे पटरी पर लौट रही हैं। सूरत और अहमदाबाद के अलावा अन्य औद्योगिक इलाकों में से पलायन कर गए मजदूर अब बड़ी संख्या में काम पर वापस लौट आए हैं। एक रिपोर्ट।
सूरत और अहमदाबाद में हीरा, कपड़ा और निर्माण क्षेत्र में और भरूच में केमिकल क्षेत्र में बड़े पैमाने पर प्रवासी श्रमिक कार्य करते हैं। कोविड 19 की वजह से ऐसे प्रवासी श्रमिकों की वापसी अब स्थानीय नगर निगमों के लिए बड़ा सरदर्द बनी हुई है। अनलॉक चार में ज्यादा छूट मिलने से बड़ी संख्या में श्रमिक सूरत और अहमदाबाद पहुंच रहे हैं। पश्चिम रेलवे ने ऐसे श्रमिकों की स्वास्थ्य जांच के लिए रेलवे स्टेशन, बस अड्डे और अन्य प्रवेश स्थानों पर यात्रियों की स्वास्थ्य जांच के लिए स्टैटिक पॉइंट स्थापित किए गए हैं। किसी भी यात्री में लक्षण पाए जाने पर तुरंत ही कोविड परीक्षण कराने का इंतजाम किया गया है। योगेश पंड्या, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड महामारी से स्वस्थ हो रहे लोगों के स्वास्थ्य लाभ और कल्याण के लिए कोविड प्रबंधन नियमावली जारी की है। इसमें बताया गया है कि ठीक हुए रोगियों में थकान, बदन दर्द, खांसी, गले में खराश और सांस लेने में तकलीफ जैसे कई लक्षण जारी रह सकते हैं। नियमावली में कहा गया है कि स्वस्थ हो रहे रोगियों को मास्क पहनने, स्वच्छता का ध्यान रखने और दूसरों के संपर्क में आते समय पर्याप्त दूरी बनाए रखने जैसे कोविड रोकथाम नियमों का पालन करते रहना चाहिए। प्रोटोकॉल में पर्याप्त मात्रा में गर्म पानी और शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाली आयुष दवाएं लेने को भी कहा गया है। स्वस्थ हुए रोगियों को डॉक्टरी परामर्श से थोड़ा बहुत व्यायाम जैसे योगासन, प्राणायाम और ध्यान करते रहना चाहिए। दिल्ली के छतरपुर में भारत तिब्बत सीमा पुलिस द्वारा संचालित दुनिया के सबसे बड़े कोविड उपचार केंद्र सरदार पटेल कोविड उपचार केंद्र में अब तक दो रोगियों का सफलतापूर्वक उपचार किया गया है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस ने कहा है कि इस केंद्र में अन्य अस्पतालों के मुकाबले सबसे अधिक संख्या में रोगियों का उपचार किया जा रहा है। इस केंद्र में योग और अन्य आयुर्वेदिक गतिविधियां आयोजित की जाती हैं। इस केंद्र में कोविड 19 के कारण किसी भी रोगी की मौत नहीं हुई है।
स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने आज कहा कि देश में कोविड वैक्सीन जारी करने की कोई तिथि निर्धारित नहीं की गई है। उन्होंने कहा कि कोविड वैक्सीन अगले साल की पहली तिमाही में तैयार हो सकती है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने सोशल मीडिया संडे संवाद प्लेटफॉर्म पर यह जानकारी दी। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि वैक्सीन के मानव परीक्षण प्रक्रिया पर सरकार पूरी सावधानी बरत रही है। उन्होंने कहा कि नीति आयोग के सदस्य स्वास्थ्य डॉक्टर वीके पॉल की अध्यक्षता में राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह बड़ी संख्या में लोगों को कोविड 19 वैक्सीन देने की विस्तृत रणनीति तैयार कर रहा है। उन्होंने कहा कि वैक्सीन सुरक्षा, लागत, वितरण, भंडारण और उत्पादन पर गहन विचार विमर्श हो रहा है। स्वास्थ्य मंत्री ने आश्वासन दिया कि सर्वाधिक जरूरतमंदों को सबसे पहले वैक्सीन दी जाएगी। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि सरकार वरिष्ठ नागरिकों और उच्च जोखिम पर काम कर रहे लोगों को आपात वैक्सीन देने पर भी विचार कर रही है।
ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध हैं।
सामान पैक कर दिया है, अपना ख्याल रखिएगा।
और आप यहाँ परिवार का माँ को अस्पताल लेके जाना है।
और पैसे?
अरे मैं ही तो जा रहा हूँ शहर, माँ का आयुष्मान भारत कार्ड तो यहीं छोड़े जा रहा हूँ ना।
तो इससे यहाँ भी मुफ्त इलाज मिलेगा?
<laughs> यही तो खूबी है इस योजना की। मन की बात में प्रधानमंत्री जी ने भी तो बताया था। लो तुम भी सुन लो।
आयुष्मान भारत योजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेषता पोर्टेबिलिटी की सुविधा भी है। पोर्टेबिलिटी ने देश को एकता के रंग में रंगने में भी मदद की है। यानी बिहार का कोई गरीब अगर चाहे तो उसे कर्नाटका में भी वही सुविधा मिलेगी जो उसे अपने राज्य में मिलती है।
भारत सरकार की आयुष्मान भारत पीएम जय योजना दे रही है देश के 50 करोड़ से अधिक लोगों को प्रति वर्ष रुपए 5 लाख तक का मुफ्त इलाज। योजना के तहत लाभार्थियों के लिए कोविड 19 की जांच और इलाज मुफ्त है। एक चार पाँच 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 पर कॉल कर योजना में अपना नाम जानिए और ई कार्ड बनवाने के लिए नजदीकी सीएससी केंद्र या सूचीबद्ध सरकारी या प्राइवेट अस्पताल जाएं। आयुष्मान भारत की छांव, शहर हो या गांव।
ये आकाशवाणी है। आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार में पेट्रोलियम क्षेत्र से जुड़ी तीन प्रमुख परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की। कहा, गैस आधारित उद्योग और पेट्रो कनेक्टिविटी से पूर्वी भारत में और विकास होगा। संसद का मानसून सत्र कल से शुरू होगा। कोविड 19 महामारी को देखते हुए सत्र दो पालियों में आयोजित किया जाएगा। देश में कोविड 19 संक्रमण से स्वस्थ होने वालों की दर सतहत्तर दशमलव आठ आठ प्रतिशत हुई। देश भर में नीट की परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न हुई। पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह का निधन, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने शोक व्यक्त किया। और अमेरिकी ओपन टेनिस टूर्नामेंट के खिताबी मुकाबले में आज रात जर्मनी के अलेक्जेंडर जेवरेव का मुकाबला ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थिएम से होगा।
राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट का आज देश भर में सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा कि राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए के अनुसार पिचासी से नब्बे प्रतिशत छात्र नीट परीक्षा में शामिल हुए। श्री पोखरियाल ने परीक्षा के सफल संचालन के लिए सभी मुख्यमंत्रियों और एनटीए के महानिदेशक का आभार व्यक्त किया। नीट परीक्षा देने वाले छात्रों में युवा आत्मनिर्भर भारत की झलक मिलती है। केंद्र शासित क्षेत्र जम्मू कश्मीर में श्रीनगर के सत्तावन केंद्रों पर नीट का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी द्वारा आयोजित परीक्षा से स्नातक स्तर के व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में प्रवेश दिया जाता है। जिला प्रशासन और परीक्षा केंद्रों के प्रबंधन में कोविड महामारी को देखते हुए मानक संचालन प्रक्रिया का पालन करने के लिए व्यापक इंतजाम किए गए।
पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह का आज निधन हो गया। श्री सिंह कोरोना संबंधी परेशानियों के इलाज के लिए एक सप्ताह पहले दिल्ली के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स में भर्ती हुए थे। श्री सिंह ने राष्ट्रीय जनता दल से हाल में इस्तीफा दे दिया था। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बिहार के राज्यपाल फागू चौहान और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। राष्ट्रपति ने कहा कि ग्रामीण भारत के बारे में उनकी समझ असाधारण थी। श्री कोविंद ने यह भी कहा कि रघुवंश प्रसाद सिंह ने अपने सरल जीवन के माध्यम से सार्वजनिक जीवन को एक विशेष गरिमा प्रदान की। प्रधानमंत्री ने कहा कि श्री सिंह के निधन से बिहार और देश की राजनीति में एक शून्य पैदा हो गया है।
बिहार के दिग्गज नेता रघुवंश बाबू के जाने से बिहार और देश की राजनीति में शून्य पैदा हुआ। जमीन से जुड़ा व्यक्तित्व, गरीबी को समझने वाला व्यक्ति, पूरा जीवन बिहार के संघर्ष में बिताया। जिस विचारधारा में वो पले बढ़े, जीवन भर उसको जीने का उन्होंने प्रयास किया।
वित्त मंत्रालय ने कहा है कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत आर्थिक पैकेज पर अमल की नियमित रूप से समीक्षा और निगरानी की जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस साल मई में देश में कोविड महामारी से निपटने के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के समग्र आर्थिक पैकेज की घोषणा की थी। पहली अप्रैल से इस महीने की आठ तारीख तक सत्ताईस लाख पचपन हजार करदाताओं को एक लाख एक हजार तीन सौ आठ करोड़ रुपए के रिफंड जारी किए गए हैं। रसायन और उर्वरक मंत्री डीवी सदानंद गौड़ा ने कहा है कि वर्ष 2023 तक भारत उर्वरक उत्पादन में आत्मनिर्भर हो जाएगा। उन्होंने कहा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत देश भर में चालीस हजार करोड़ रुपए के निवेश से नए खाद कारखाने स्थापित किए जा रहे हैं। इनसे आयात पर निर्भरता घटेगी। श्री गौड़ा ने आत्मनिर्भर भारत और सतत कृषि पर एक वेबिनार में कहा कि हाल ही में सरकार ने चार यूरिया उत्पादन संयंत्रों का पुनरुद्धार किया है।
सरकार ने सात बड़े राज्यों से सभी स्वास्थ्य देखभाल केंद्रों को ऑक्सीजन की पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित करने का अनुरोध किया है। ये राज्य हैं महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश। स्वास्थ्य मंत्रालय ने आज इस संबंध में एक ऑनलाइन बैठक की। इस बैठक का उद्देश्य इन राज्यों में सभी स्वास्थ्य केंद्रों पर तथा राज्य के भीतर और राज्यों के बीच ऑक्सीजन की निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित करना था।
बिजली मंत्री आर के सिंह ने आज कहा कि सरकार भोजन पकाने के लिए बिजली के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के उद्देश्य से काम कर रही है। उन्होंने कहा कि इससे समाज के गरीब तबकों को अपनी रोजमर्रा की जरूरतें पूरी करने के लिए किफायती विकल्प उपलब्ध होगा और देश आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ेगा। उन्होंने कहा कि बिजली भारत का भविष्य है और ज्यादातर बुनियादी ढांचा बिजली से चलता है। श्री सिंह ने कहा कि सरकार मंत्रालय के स्तर पर पावर फाउंडेशन बनाएगी। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने चैतन्य तम्हाणे को वेनिस फिल्म समारोह में इंटरनेशनल क्रिटिक्स पुरस्कार जीतने के लिए बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि तम्हाणे को उनकी फिल्म द डिसाइपल के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। इसमें एक भारतीय शास्त्रीय संगीतकार के तीन दशक के सफरनामे को दर्शाया गया है, जो गुरु शिष्य परंपरा पर आधारित है। अमरीकी ओपन टेनिस टूर्नामेंट में पुरुष सिंगल्स का फाइनल मुकाबला आज रात जर्मनी के अलेक्जेंडर जेवरेव और ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थियम के बीच होगा। सेमीफाइनल में डोमिनिक ने रूस के डेनिल मेदवेदेव को, जेवरेव ने स्पेन के स्पेन के पाब्लो कैरेनो बस्ता को हराया था। विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक ने सितंबर महीने में अब तक भारतीय पूंजी बाजार से 2038 करोड़ रुपए की निकासी की है। एक से 11 सितंबर के बीच प्राप्त आंकड़ों के अनुसार एफपीआईजी ने इक्विटी मार्केट से 3,510 करोड़ रुपए निकाले, जबकि डेट सेगमेंट में एक करोड़ रुपए निवेश किए। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने कहा है कि अगस्त 2019 से अब तक छप्पन सीमा शुल्क ब्रोकरों के लाइसेंस निलंबित किए गए हैं। इनमें सैंतीस दिल्ली के हैं। बोर्ड ने बताया कि विश्लेषणात्मक और जोखिम प्रबंधन महानिदेशालय ने धोखाधड़ी और अनैतिक कारोबार करने वाले निर्यातकों के साथ जुड़े सीमा शुल्क ब्रोकरों का डाटा विश्लेषण किया था। इस विश्लेषण के आधार पर इन ब्रोकरों के लाइसेंस निलंबित करने का फैसला किया गया है। बोर्ड ने कहा कि ये ब्रोकर अब ये कारोबार नहीं कर सकेंगे। और अब एक नजर कल के मौसम के पूर्वानुमान पर।
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। न्यूनतम तापमान 26 और अधिकतम 37 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। मुंबई में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे तथा सामान्य बारिश हो सकती है। न्यूनतम तापमान 25 और अधिकतम 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहेगा। चेन्नई में भी सामान्य तौर पर बादल छाए रहेंगे। हल्की वर्षा या बूंदाबांदी हो सकती है। तापमान 26 और 34 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने के आसार हैं। कोलकाता में तापमान 27 और 35 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। उत्तर में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के जम्मू में न्यूनतम तापमान 25 जबकि अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। शहर में आसमान आमतौर पर साफ रहेगा।
श्रीनगर में न्यूनतम तापमान 13 जबकि अधिकतम 29 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। शहर में आमतौर पर आसमान साफ रहेगा। दोपहर बाद या शाम के समय आंशिक रूप से बादल छाए रह सकते हैं। लद्दाख में भी आमतौर पर आसमान साफ रहेगा। तापमान 10 और 25 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। गिलगित में तापमान 13 से 31 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। यहाँ भी आसमान साफ रहने के आसार हैं। मुजफ्फराबाद में भी आसमान आमतौर पर साफ रह सकता है। तापमान 21 और 35 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। मौसम के साथ समाचार कक्ष से मैं शिव प्रकाश मिश्र।
विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग की एक स्वायत्त संस्था तिरुवनंतपुरम की Shri Chitra Tirunal Institute of Medical Science and Technology ने रक्त में थक्के जमने की समस्या डीवीटी से राहत के लिए एक उपकरण विकसित किया है। शरीर में रक्त के थक्के जमने की समस्या से मरीज के जीवन को भी खतरा पैदा हो जाता है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के एक बयान में कहा गया है कि वैज्ञानिकों ने इस नए उपकरण के माध्यम से इस समस्या से ग्रस्त मरीजों के रक्त के प्रवाह को पैरों की नसों तक पहुंचाने में सफलता प्राप्त की है। इससे उन मरीजों को फायदा होगा जो ऑपरेशन के बाद लंबे समय तक बिस्तर पर रहने अथवा पक्षाघात से पीड़ित हों।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार में पेट्रोलियम क्षेत्र से जुड़ी तीन प्रमुख परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की। कहा, गैस आधारित उद्योग और पेट्रो कनेक्टिविटी से पूर्वी भारत में और विकास होगा। संसद का मानसून सत्र कल से शुरू होगा। कोविड 19 महामारी को देखते हुए सत्र दो पालियों में आयोजित किया जाएगा। देश में कोविड 19 संक्रमण से स्वस्थ होने वालों की दर सतहत्तर दशमलव आठ आठ प्रतिशत हुई। देश भर में नीट की परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न हुई। पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह का निधन, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने शोक व्यक्त किया। और अमरीकी ओपन टेनिस टूर्नामेंट के खिताबी मुकाबले में आज रात जर्मनी के अलेक्जेंडर ज्वेरेव का मुकाबला ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थिएम से होगा। इसके साथ ही समाचार संध्या का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।